सो डेवलपर्स, अब बात करते हैं हमारे ई कॉमर्स वाले प्रोजेक्ट को किस तरीके से सेटअप कर सकते हैं। सबसे पहले हमें एक editor चाहिए, पहले पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, बाद में इनको इंप्लीमेंट भी करेंगे। एक editor चाहिए, मैं आपको बताऊंगा कौन सा editor मैं रिकमेंड करता हूं और कौन कौन से अच्छे editor हैं जो आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद में हमें एक HTML की फाइल चाहिए, CSS की फाइल चाहिए, दोनों फाइल्स बना लेंगे। बाद में CSS वाली फाइल को HTML की फाइल से लिंक कर लेंगे, थोड़ा बहुत एक सैंपल कोड लिख लेंगे, मैं आपको कोड भी समझा दूंगा। उसके बाद में चार इंटरव्यू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तीन के मैं आपको आंसर भी दूंगा, एक का आंसर आपको खुद को ढूंढना है इंटरनेट से। ऑब्वियसली हमें एक ब्राउजर भी चाहिए कोड को रन करने के लिए, बट वो प्री इंस्टॉल्ड होता है, चाहे आप एज यूज़ कर लो, चाहे आप इंटरनेट एक्सप्लोरर यूज़ कर लो, बट मुझे पता है कि आप लोग इतने समझदार हो कि एक ब्राउज़र को इंस्टॉल कैसे करते हैं, तो आप लोग क्रोम या फायरफॉक्स भी यूज़ कर सकते हो, जो भी आपका मन करे वो ब्राउज़र यूज़ कर सकते हो। इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि editor कौन सा यूज़ करें। देखो मार्केट में बहुत सारे editor हैं, वी एस कोड जो सबसे ज़्यादा आजकल डेवलपर यूज़ कर रहे हैं, उससे पहले लोग सबलाइम भी यूज़ करते थे, एटम भी यूज़ करते थे, ब्रैकेट्स भी यूज़ करते थे, नोटपैड प्लस प्लस भी यूज़ करते थे। ये चार पांच editor हैं जो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होते हैं, आप इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हो। मैं क्या रिकमेंड करता हूँ आपको, मैं रिकमेंड करता हूँ वी एस कोड। इसके अंदर बहुत सारी एक्सटेंशन भी होती हैं, इसके अंदर कोड इंटेलिजेंस भी होता है, इसको आप इजीली इंस्टॉल भी कर सकते हो। जस्ट एक क्लिक के ऊपर इसको डाउनलोड कर लो, बाद में टर्म्स एंड कंडीशन चेक करके नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। बहुत ईजी है इंस्टॉल करने के लिए। और यहाँ पे बहुत सारी प्लगइन्स भी हैं, जब हमें प्लगइन्स की जरूरत पड़ेगी तो हम लोग प्लगइन भी यूज़ करेंगे, बट अभी के लिए मैं कोई प्लगइन यूज़ नहीं करूँगा। सारा का सारा कोड बिल्कुल एक एक करके लिखेंगे हम लोग, ऐसा नहीं कि बस HTML लिखा, एंटर करा और बहुत सारा कोड अपने आप प्रिंट हो गया, ऐसा कुछ नहीं करने वाले, ताकि हमें कोड याद हो जाए धीरे धीरे। बिकॉज जब हम प्रैक्टिस करते हैं ना तो कोड धीरे धीरे अपने आप ही माइंड के अंदर बैठ जाता है। कोड याद करने से अगर मैं रटने लगूं तो कोड कभी भी याद नहीं होगा, बस उसको जितना आप लिखोगे, जितना आप उसको प्रैक्टिस करोगे, उतना ही आपको ज़्यादा ध्यान में रहेगा। सो, आप कोई भी कोड editor यूज़ कर सकते हो, बट मैं रिकमेंड करूंगा V S studio, V S code. आप इसको लिख डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। अब बात करते हैं कि हम लोग एक HTML की फाइल कैसे बनाएंगे। देखो आ, सबसे पहले मैं एक फोल्डर बनाता हूँ यहाँ पे, एंड फोल्डर का मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ ई कॉम, ठीक है। आप कोई भी नाम रख सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और यहाँ पे मैं CMD करके इसको ओपन करूँगा, इस वाले फोल्डर को वी एस कोड के अंदर कोड डॉट कमांड से। जब ये कोड डॉट कमांड यूज़ कर रहा हूँ ना, तो ये वी एस कोड के साथ ही कमांड काम करेगी। इससे क्या होगा कि आपका पूरा का पूरा फोल्डर आपके विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर ओपन हो जाएगा। ये कमांड तब काम नहीं करेगी अगर आप लोग सबलाइम, ब्रैकेट्स या फिर और कोई भी कोड editor यूज़ कर रहे हो, बिकॉज उनके लिए शायद कुछ अलग कमांड होगी, मुझे नहीं पता। विजुअल स्टूडियो के लिए अगर आप कोड डॉट करोगे किसी भी फोल्डर के अंदर जाके, तो वो फोल्डर आपका वी एस कोड के अंदर ओपन हो जाएगा। सो, और इसने हमारे फोल्डर को ओपन कर दिया। अभी के लिए इसके अंदर कोई भी फाइल नहीं है, तो मैं फर्स्ट फाइल बनाऊंगा index dot H T M L। आप चाहो तो होम के नाम से बना सकते हो, जो भी आपको ठीक लगे आप फर्स्ट फाइल बना सकते हो। बट यूजली क्या होता है कि जो फर्स्ट फाइल बनाते हैं वो index dot H T M L के नाम से बनाते हैं। ये थोड़ा स्टैंडर्ड तरीका है, वैसे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर आप किसी भी नाम से फाइल बना सकते हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे मैं एक सी एस एस की फाइल बना सकता हूँ। सी एस एस की फाइल का नाम भी कुछ भी रख सकते हो, मैं यहाँ पे प्रेफर करता हूँ style dot C S S करके, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे एच टी एम एल टैग करते हैं, H T M L, that's it, ठीक है। और इसको क्लोज कर देंगे। देखो जब एच टी एम एल टैग लिखते हैं तो इसके अंदर दो मेन सेक्शन होते हैं, एक होता है हेड सेक्शन और एक होता है बॉडी सेक्शन। पहला इंटरव्यू क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकते हैं कि, अ, जो हेड सेक्शन होगा इसका यूज क्या है, इसको क्यों यूज करते हैं। देखो हेड सेक्शन के अंदर हमारा मेटा डाटा लिखते हैं। अब मेटा डाटा क्या होता है? मेटा डाटा का मतलब है कि, अ, जैसे आपको टाइटल लिखना है आपकी वेबसाइट का, फेविकॉन आइकन ऐड करना है, और आपको सी एस एस इंक्लूड करनी है, या फिर आपको इनलाइन, अ, इंटरनल सी एस एस लिखनी है, कोई छोटी बहुत जावास्क्रिप्ट लिखनी है, तो आप लोग उस हेड सेक्शन के अंदर लिख सकते हो। और जो बॉडी सेक्शन होता है उसके अंदर बस हम लोग हमारा एच टी एम एल का कोड ही लिखना प्रेफर करते हैं। सो, मैं यहाँ पे हेड सेक्शन ले दूंगा और यहाँ पे मैं एक बॉडी सेक्शन ले दूंगा, ठीक है। और बॉडी के अंदर अभी के लिए मैं एक एच वन टैग भी ले लेता हूँ, इसको बोलते हैं हम लोग हेडिंग टैग। एच टी एम एल के अंदर बहुत सारे हेडिंग टैग होते हैं, H one, H two, H three, H six तक होते हैं। सो मैं यहाँ पे अभी के लिए लिख रहा हूँ ई कॉम प्रोजेक्ट, ठीक है। इतना हमने लिख लिया। अब मैं इस पेज को ओपन करूंगा, अ, ब्राउजर के अंदर। सो, जब इसकी एच टी एम एल एक्सटेंशन होती है ना तो अपने आप ब्राउजर कैच कर लेता है और आप लोग इसको ब्राउजर में ओपन कर सकते हो। तो मैंने इसको ब्राउजर में ओपन करा, आपको यहाँ पे दिख गया, परफेक्ट। बहुत ही सिंपल सा हमने जो कोड लिखा था। कुछ चीज़ें और भी हैं कि आप लोग, अ, यहाँ पे कंसोल में क्या कर सकते हो, एलिमेंट से आप लोग क्या कर सकते हो। इसको जो ये वाला पार्ट है ना, इंस्पेक्ट एलिमेंट करके जो ओपन करते हैं, इसको बोलते हैं हम लोग डेव टूल। और एक डेवलपर की के लिए ये डेव टूल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, specially for web developer, because यहाँ से आप लोग डिबगिंग कर सकते हो, नेटवर्क रिक्वेस्ट देख सकते हो, बहुत सारी चीज़ें देखते हो। नेक्स्ट वाले या फिर एक दो पार्ट के बाद में मैं इसकी, इसका भी एक ट्यूटोरियल बनाऊंगा ताकि आप इसको अच्छे से समझ सको और अच्छे से यूज़ कर पाओ। जब आप इसको अच्छे से यूज़ करना कर सकोगे ना तो आप एच टी एम एल भी यहीं पे लिखोगे, बाद में सी एस एस भी यहीं पे लिखोगे और बहुत सारा टाइम सेव करोगे। आपको बार बार यहाँ पे और वहाँ पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ऑब्वियसली बाद में एक बार लिखने के बाद में आपको कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, यहाँ से कॉपी करके कोड को यहाँ पे पेस्ट करना पड़ेगा, बट आप लोग डायरेक्टली यहीं पे आउटपुट देख पाओगे, इससे आपका टाइम सेव होता है, ठीक है। ओके, सो हमने एक एच टी एम एल और सी एस एस की फाइल बना ली है। अब इनको, अ, लिंक कैसे करना है, देखो हम लोग कभी भी HTML की फाइल को CSS वाली फाइल में इंक्लूड नहीं करते, हमेशा CSS वाली फाइल को HTML के अंदर ही इंक्लूड करते हैं। ऐसा क्यों? आंसर बहुत सिंपल है। इसका आंसर ये है कि जो हमारा आउटपुट दिखता है ना वो HTML वाली फाइल से दिखता है, CSS की फाइल से आउटपुट कभी नहीं दिखता, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोग हमारा HTML वाली फाइल ओपन होती है, तो इसीलिए हम लोग CSS वाली फाइल को HTML file के अंदर ही इंक्लूड करते हैं। अब आ, एक चीज यहाँ पे देख पाओगे आप लोग, यहाँ पे index.html लिखा हुआ है, बट आप लोग इसका टाइटल भी यहाँ पे दे सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया था ना कि हेड टैग के अंदर आप लोग मेटा डाटा देते हो, तो मैं एक मेटा डाटा का एक टैग लिख के दिखाता हूँ टाइटल, और यहाँ पे आप लिख सकते हो ecom website by code step by step, ठीक है। और अब आप इसको यहाँ पे जैसे आप इसको चेक करोगे तो आपको यहाँ पे जो टाइटल है आपका मिल जाएगा, ठीक है। सो अब इसको Link कैसे करना है, CSS वाले फाइल को Link करने के लिए हम लोग यहाँ पे करते हैं एक Link मेटा टैग का यूज। Link यूज करेंगे, आप इसको क्लोज भी कर सकते हो। HTML में टैग्स दो तरीके से बंद होते हैं, एक तो सेल्फ क्लोजिंग होते हैं कि जैसे कि यहीं पे क्लोज हो गया, एक होते हैं अलग से क्लोज, जैसे कि ये ओपन हुआ इसके बाद में कुछ लिखा और ये बाद में अलग से क्लोज हुआ। और जो ऑन होने के साथ में लास्ट में हम लोग स्लैश से बंद कर देते हैं उसको बोलते हैं सेल्फ क्लोजिंग टैग्स। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे पाथ, उसका पाथ के लिए लिखते हैं href। Href के अंदर हम उसका पाथ देते हैं फाइल का, तो आप यहाँ पे देख दे सकते हो style.css, ठीक है। अब आप ये चेक कैसे करोगे ये फाइल इंक्लूड हुई भी है कि नहीं हुई है। कुछ लोग एक गलती करते हैं, मैं आपको बताता हूँ क्या। जैसे आप लोग यहाँ पे चेक करोगे, इसको कंट्रोल यू करोगे ना, आपको CSS की फाइल दिख जाएगी। आप लोग सोचोगे ठीक है यहाँ पे CSS की फाइल में कुछ लिखा नहीं हुआ बट ये ओपन हो गई है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे कुछ CSS की फाइल में लिख देते हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बॉडी और यहाँ पे लिख देता हूँ background colour, let's say sky blue, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे आते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं एक बार के लिए और ये वाली CSS वाली फाइल ओपन करते हैं, तो आपको यहाँ पे कोड दिख रहा है परफेक्टली। बट अगर आप यहाँ पे आके चेक करोगे ना तो बॉडी का कलर जो था वो चेंज नहीं हुआ। ऐसा क्यों? Because यहाँ पे ना आपको एक चीज और ऐड करनी होती है, REL। आप मुझे ये बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको नहीं दूंगा कि REL का मतलब क्या होता है, ठीक है। और यहाँ पे लिखना पड़ेगा स्टाइल शीट, ठीक है। और अब यहाँ पे आओ आप, इसको रिफ्रेश करते हैं और आपका जो बैकग्राउंड कलर है वो आपका स्काई ब्लू हो गया है। एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ, देखो अब हमने यहाँ पे बॉडी लिखा, ठीक है, तो बॉडी इसने कैच कर लिया, बट जो स्टाइल ऐड करने के और भी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। हम लोग एक टैग के ऊपर HTML की एक आईडी दे सकते हैं, क्लास दे सकते हैं और डाटा टाइप्स दे सकते हैं, उनसे भी हम लोग CSS अप्लाई करवाते हैं। वो मैं आपको आने वाले पार्ट के अंदर बताऊंगा। अभी के लिए बस समझ लो कि हमने बॉडी का कलर चेंज कर लिया। CSS में ऐसा करना पड़ता है बॉडी का चेंज कलर करने के लिए।
ये बॉडी क्या है, बैकग्राउंड कलर क्या है, और ये अंडरस्कोर हाइफन कलर क्या है, और यहाँ पे ये स्काई ब्लू क्या है, इस ये भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। इनको सेलेक्टर वगैरह बोलते हैं, आपको आने वाले पार्ट के अंदर बताऊंगा, ठीक है। सो आपने कहा कि बेसिक हमने ऐड कर दिया यहाँ पे, परफेक्ट, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, क्या हम लोग दो स्टाइल शीट भी बना सकते हैं? बिल्कुल, जैसे आपने एक स्टाइल शीट बना ली, स्टाइल शीट टू नाम से किसी और नाम से भी बना सकते हो, उसको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो, उसमें आपकी कोई प्रॉब्लम भी नहीं मिलेगी। एक क्वेश्चन और पूछ सकते हैं कि सीएसएस कितने टाइप की होती है? सीएसएस तीन टाइप की होती है, इनलाइन सीएसएस होती है, इंटरनल सीएसएस होती है और एक्सटर्नल सीएसएस होती है। इनलाइन सीएसएस का मतलब यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, मैं आप लिखता हूँ स्टाइल और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कलर और यहाँ पे लिख दूँ ग्रीन, ठीक है। ये होती है हमारी इनलाइन स्टाइल, ये आपको पता होगा, ठीक है। इसका कलर ग्रीन हो चुका है, आप देख सकते हो, ठीक है। एक होती है इंटरनल स्टाइल, इंटरनल स्टाइल आप लोग यहाँ पे यूज कर सकते हो, तीनों एक साथ भी यूज हो सकती है, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि एक टाइम पे एक ही यूज होगी। स्टाइल और यहाँ पे लिख सकते हो एच वन टैग और आपने दे दिया बैकग्राउंड कलर रेड, तो आप अब यहाँ पे आके देखोगे इसका कलर बैकग्राउंड कलर भी रेड भी हो गया, ठीक है। सो तीनों तीन तरीके की स्टाइल होती है, इसको बोलते हैं हम लोग इनलाइन, इसको बोलते हैं इंटरनल बिकॉज ये पेज के अंदर होती है, और ये होती है एक्सटर्नल। मोस्टली जब हमें बहुत छोटी सीएसएस लिखनी होती है तो बस एक ही प्रॉपर्टी लिखनी होती है तो हम लोग इनलाइन यूज़ कर लेते हैं। जब हमें कोई थोड़ी सी सीएसएस लिखनी होती है पेज के अंदर, बहुत ज़्यादा सीएसएस नहीं लिखनी होती है तो हम लोग इंटरनल यूज़ करते हैं। बट जब बहुत ज़्यादा सीएसएस लिखनी होती है, कॉमन सीएसएस लिखनी होती है, तो हम लोग एक्सटर्नल यूज़ करते हैं, ठीक है। सो कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिए और एक बेसिक चीज़ बना ली। अभी नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर मैं इन सबको हटा दूंगा और हम लोग हमारे काम करना स्टार्ट करेंगे प्रोजेक्ट के ऊपर। जो हमारा हेडर है सबसे पहले वो वाला पार्ट बनाएंगे। थैंक यू सो मच. और कोड आपको सारा का सारा गिटहब के ऊपर मिल जाएगा, उसके आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एंड अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो वो सब्सक्राइब भी कर लेना एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर लेना। Thank you so much.